NarmaKapasके किसानों की होगी चांदी, मौजूदा चालू सीजन में भी MSP प्राइस से मिलेंगे ज़्यादा दाम। जी हाँ, मौजूदा समय में कृषि मंडियों में कपास की कोई ज़्यादा मांग भी नहीं है, लेकिन इसके बावजूद कपास के दामों में ज़्यादा गिरावट नहीं आई और अच्छे भाव बने हुए हैं। कृषि जानकारों की माने तो आने वाले दो से तीन महीने में कपास के भाव में अच्छी तेजी देखने को मिलेगी। सितंबर के आसपास कपास के भाव में 400 से 600 रुपए प्रति क्विंटल की और तेजी देखने को मिल सकती है। जिन किसान भाइयों के पास NarmaKapasका पुराना स्टॉक पड़ा है उनको अभी थोड़ा और इंतजार करना चाहिए। लगभग 15 सितंबर के आसपास नरमा और कपास के भाव में लगभग 400 से 600 रुपए की तेजी और देखी जा सकती है। उसके बाद ही किसान भाई अपने माल को एक साथ न बेच करके दो या तीन भागों में बेचें। सफ़ेद सोना यानी कपास की खेती इस साल किसानों के लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगी। वैश्विक बाजार में रुई के दाम में आई तेजी के बाद देश में कपास के भाव इसके MSP प्राइस से भी ज़्यादा हैं। किसान अब सरकारी एजेंसी की खरीद के मोहताज नहीं रहे। कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष अतुल गणात्रा कहते हैं कि अब की बार सफ़ेद सोना वाकई किसानों के लिए सफ़ेद सोना बन गया है। कॉटन के MSP प्राइस की बात करें तो पिछले साल नरमा का MSP न्यूनतम समर्थन मूल्य पचपन सौ पंद्रह रुपये था, जिसको अब की साल बढ़ाकर के सत्तावन सौ छब्बीस रुपये। तो वहीं लॉन्ग स्टेपल यानी देसी कपास का न्यूनतम समर्थन मूल्य अठावन सौ पच्चीस से बढ़ाकर छः हज़ार पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल किया गया है। और वर्तमान में किसानों को इन दोनों ही कृषि जिंसों के भाव MSP यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य मिनिमम सपोर्ट प्राइस से ज़्यादा मिल रहे हैं और आगे भी संभावनाएं हैं कि नरमा और कपास के भाव जल्द ही आठ हज़ार रुपये प्रति क्विंटल के स्तर को पार कर जाएंगे। ऐसे में किसान भाई अपने पुराने स्टॉक को बेचने की जल्दी ना करें। किसान भाई अपनी सारी उपज एक साथ ना बेच करके दो या तीन भावों में बेचें। Thank you.